हेलो एबरीवन इन तोडेश वीडियो वी आगोई टो लॉन अवेरी इंपोर्टन टॉपिक विच इस ओरीजिन एंड इवॉल्यूशन इन हुमन्स यह टॉपिक चैप्टर इवॉल्यूशन से है और यह चैप्टर नीट में तीन या चैया क्वेस्टन पुछे जाते हैं और इसमें भी एक या दो क्वेस्टन यह चैप्टर में से पूछे जाते हैं अभी NCRT की जो बुक है उसमें आप देखोगे तो काफी मिक्स अप और कॉंप्लिकेटर लेंग्विज में लिखा गया है टॉपिक तो यह वीडियो में MCQ के लिए कैसे हैल्फुल हो सकता है वैसे की वे में मैंने सिंप्लिफाइ करने का ट्राइ किया है ठीक है फर्सली हम देखते हैं कि एम्स 2016 में क्वेशन पुछा गया था ओर्डर ऑफ हुमन रिवल्यूशन प्रॉम अर्ली टुदर रिसंट इस तो अभी चार अप्शन्स है उसके NCRT की जो बुक है इसमें कुछ इस पैटर्न में दिये है हुमन इवल्यूशन का जो ओर्डर है वो कि सबसे पहले ड्रायो पिथेकस हुए थे उसके बाद रामा पिथेकस देन ऑस्ट्रेलियो पिथेकस देन होमो हैविलिस देन होमो इरेक्टस देन होमो नेंडर्थल एंड लासली अभी के जो है वो है modern होमो सेपियंस ओके तो अभी यह पैटर्न याद रखने के लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है वो है डॉक्टर राम इन ऑस्ट्रेलिया है रिसर्च इवल्यूशन औन न्यू होमो सेपियंस ठीक है यहाँ पे evolution वर्ड आ जाएगा जिसे you can remember कि यह यह कुछ है जो ट्रिक है वह Origin के लिए है प्रेम आद रेल्यूशन के लिए है लॉक्टर से होजाएगा डुच्छ तराय आउ can रम से होजाए गा सबसे पहले एक आपले सबसे और भी नहीं है यह रामा फिठेकर्ट People पूखकरिश्म सबसे पहले क्या रामा फिठेक्टे कस यह सेट करें अब इसे मैं पर वह बीख सकते हैं आप इंडी में तो answer must be option D, which is Ramapithecus, then Australia, then Homo habilis, and then Homo erectus. So, ये trick की मदद से, you can easily remember this wall pattern. Now, another one, which is, ये जो topic है, उसमें कुछ characteristic दिये है, अलग-अलग evil-doted humans के, जो वो भी काफी important है, ठीक है? तो पहले देखिए, Dryopithecus and Ramapithecus थे, they are walk like gorillas and chimpanzee. पर जो Dryopithecus थे, वो appearance में एप जैसे ज्यादा थे, and Ramapithecus थे, वो man जैसे appearance में ज्यादा थे. उसके बाद, Australopithecus are hunted with stone weapon, but eat fruits क्या? कि वो hunt तो करते थे animal का, पर खारने के लिए सिर्फ fruit का ही इस्तेमाद करते थे, animals का नहीं. और वो देखे गए African grassland में. Another one, Homo habilis, they are the first human-like creature, and they also eat fruit. उसके बाद, Homo erectus, their fossils are found in Java in 1891, okay? और they are the first human which ate meat, okay? यहाँ पर याद रखना कि सबसे पहले human कौन से थे, जो meat खाते थे, वो थे Homo erectus. उसके बाद, Homo neanderthal, they used heights to protect their body, and buried their dead, okay? और वो देखे गए Central and East Asia में. उसके बाद आए Modern Homo sapiens, and they are first seen in Africa, and then they distribute in different parts of the earth, okay? यहाँ पर आपको जो differentiate होती है चीज़े, वो खास याद रखनी है, जैसे Homo neanderthal, Central and East Asia में देखे गए. सबसे पहले human-like creature, Homo habilis थे, उसके बाद सबसे पहले meat खाते थे, वो थे Homo erectus, like this, okay? Now see, दूसरी एक चीज़ भी NCRT में added है, वो है कि, how much time before this wall, this wall, evolved human, are supposed to be seen, okay? तो Dryopithecus and Ramapithecus थे, they are supposed to be present before 15 million years ago, Australia Pithecus are 2 million years, Homo habilis 2 to 1.5 million, Homo erectus 1.5, then Homo neanderthal, they are 1,000 to 40,000 years ago, Homo sapiens are 75 to 10,000 years ago, उसके बाद ये दूनों चीज़ भी added है NCRT में, वो है कि, pre-historic cave art था, वो 1800,